Hello and welcome to the another session of basic mathematics and logarithm. तो चलिए, अभी तक के अपन ने पार्ट सेवन, ये सात पार्ट अपन इस चैप्टर के पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर में काफी कुछ नए नए टेक्निक्स अपन पढ़ चुके हैं। आपके रिप्लाईज देख के आपको ये भी लग रहा है कि जो स्क्वायर निकालने की जो टेक्निक बताई है ये काफी आसान है। अभी पहली जो मेथड बताया था और जो सेकंड मेथड बताया था, तो मोस्ट ऑफ the लोगों को मुझे ये लग रहा है कि सेकंड मेथड ये काफी अच्छी लग रही होगी, क्योंकि ये जो सेकंड मेथड के जो लिमिटेशंस है ये काफी कम है, कुछ भी नहीं है ऐसा अपन मानेंगे। तो इसलिए सेकंड मेथड ये applicable for all the numbers रहेगी, because ज्यादा से ज्यादा नौ सौ निन्यानवे मीन्स थ्री डिजिट नंबर तक के अपन निकाल पाएंगे, ठीक है। और अगर वन से हंड्रेड, एक से हंड्रेड अगर आपको स्क्वायर निकालना है तो सिंपल मेथड वन आपके लिए बेस्ट रहेगी। यकीन मानिए मेथड वन का यूज आप मोस्ट ऑफ the time कीजिए फॉर वन टू हंड्रेड। अगर हंड्रेड के ऊपर अगर कोई नंबर होता है तो डेफिनेटली अपन मेथड टू के साथ जाएंगे। समझ में आ रहा है आपको? तो भले ही आपको मेथड टू ये वर्सेटाइल लग रही होगी, हर कोई इसके लिए अप्लीकेबल होगी, बट उसके लिए भी थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगता है as compare to method one. इसलिए जब भी एक से लेकर हंड्रेड तक के वन टू हंड्रेड अगर आपको फाइंड आउट करना है तो मेथड वन ही आप अप्लाई करेंगे, मेथड वन का ही यूज करेंगे, ये ध्यान में रखिए। मेथड वन ये ओरली होती है, मेथड टू के लिए पेन एंड पेपर जरूरी है। तो मेथड वन ये आप अच्छी तरह से इसकी भी प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। चलिए इसी के साथ साथ आज अपन कुछ नया पढ़ेंगे, that is ratio and proportion इस चैप्टर के रिगार्डिंग, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक बार फिर से जो मेथड वन है और मेथड टू है ये रिवाइज करके देता हूं। जो लोग नए होंगे उन लोग के लिए काफी आसानी हो जाएगी, और या फिर आप लोगों में काफी लोगों के मैसेज तो आ रहे हैं, मीन्स रिप्लाईज तो आते हैं और हम देख भी रहे कि आप लोग सॉल्व कर पा रहे हैं। जो होमवर्क क्वेश्चन मैंने लास्ट सेशन में आपको दिया हुआ था, that is a is equal to six root three upon ये टू प्लस थ्री, इस तरह से क्वेश्चन था। वो क्वेश्चन का आंसर टू आता है, आप नोट डाउन कर लीजिए। और मोस्ट ऑफ the लोगों ने इसका आंसर करेक्ट दिया है, बट what about others. अगर पचास लोगों की बैच है, पचास लोगों में से अगर दस लोग रिप्लाई दे रहे हैं तो what about other forty, उन्होंने भी रिप्लाई करना ही चाहिए, ये ध्यान में रखिए। हर कोई रिप्लाई करेगा तब जाके अपन आगे बढ़ेंगे अच्छी तरह से। ऐसा नहीं होगा कि दो चार लोग ने पढ़ लिया तो काम हो गया, ऐसा नहीं होगा। ईच एंड एवरी स्टूडेंट, ये सभी लोगों ने पढ़ना चाहिए और अपन वैसा ही काम करेंगे। तो आने अभी तक के रिप्लाई नहीं दिया है कोई इशू नहीं, बट आगे जैसे आप वीडियो देखते हैं जो भी होमवर्क का क्वेश्चन रहता है डेफिनेटली तुरंत आप मैसेज कर देंगे। ज्यादा से ज्यादा पांच मिनट दस मिनट वाला क्वेश्चन होता है, उससे ज्यादा तो पॉसिबल ही नहीं।
अगर 10 मिनट से अगर ज्यादा लग रहे तो अपनी मेथड वो वैलिड ही नहीं रहेगी, वो अप्लीकेबल ही नहीं रहेगी अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। समझ में आ रहा है? तो इसीलिए जैसे आप ये क्लास देखते हो, क्लास खत्म हो जाती है, होमवर्क क्वेश्चन जो होता है जल्दी से आप सॉल्व कीजिए और उसके बाद तुरंत आप ग्रुप पे डाल दीजिए। ठीक है, चलिए आज के बाद आप इस तरह से ही करेंगे। चलिए, पहले मैंने क्या बताया था, स्क्वायर फाइंड आउट करने वाली मेथड, कि अगर एक से लेकर हंड्रेड है तो सबसे पहले एक से लेकर पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, इसके स्क्वायर्स आपको याद करने हैं। एक से लेकर पच्चीस में वन, वन टू ट्वेंटी फाइव, ये सारे के सारे स्क्वायर आपको याद करने हैं, ये ध्यान में रखिए। याद करने के लिए भी काफी आसानी होती है, ये ध्यान में रखिए, काफी आसान होते हैं। मीन्स ये नंबर्स मोस्ट ऑफ the लोगों को मुझे ऐसा लग रहा है कि 21 से लेकर 25 ये याद करने के लिए डिफिकल्टी जा रही होगी। 21 से 25, एक से लेकर 20 तक के तो आप 10वीं तक के अच्छी तरह से याद कर चुके होंगे, बट यहाँ पे 21 से 25 आपको याद करने के लिए डिफिकल्टी जा रही होगी। आपको ये 5 नंबर याद करने हैं। मैं अभी एक, एक और ट्रिक बता देता हूँ आज ही, ताकि आप 5 नहीं, ये 21 टू 30 आपको याद रह जाएंगे। देखिए 21 का अगर मैं स्क्वायर लिखूं तो ये होता है 441, ठीक है। 22 का अगर मैं स्क्वायर लिखता हूं तो 484 आता है। आप कैलकुलेट करके देखिए, यही आएगा 484। <coughs> सॉरी, 23 का अगर मैं स्क्वायर फाइंड आउट करने जाऊं तो उसकी वैल्यू मिलती है मुझे 529। आप अपने मेथड के साथ कीजिए या फिर 2 3 वैसा भी आप कैलकुलेशन कर सकते हो। मेथड 2 के साथ तो काफी इजी हो जाएगा। 24 का स्क्वायर अगर करते अपन फाइंड आउट करते हैं तो यह होता है 576, ठीक है। नेक्स्ट 25 का स्क्वायर यह होता है 625। 26 का अगर स्क्वायर देखते हैं तो यह होता है 676। 27 का स्क्वायर अगर देखूं मैं तो 729 होता है। 28 का अगर स्क्वायर देखूं तो 784, 784। नेक्स्ट 29 का अगर स्क्वायर देखता हूं तो यह होता है 841, ठीक है। आप चेक करना। और 30 का स्क्वायर ये 900 होता है, ठीक है। आप चेक करेंगे यही स्क्वायर्स आते हैं। अब देखिए याद सिंपल वे से करेंगे। मैंने तो आपको 1 से लेकर 25 तक के स्क्वायर याद करने के लिए बोला है, बट अभी आप, मैं 100% श्योर हूं ये ट्रिक बताने के बाद आपको 30 तक के स्क्वायर याद रह जाएंगे। देखिए 21 का स्क्वायर होता है 441, 21 इसका यूनिट डिजिट सबसे पहले अपन याद करेंगे। यूनिट डिजिट इनकी सम 10 होना चाहिए। 1 में ऐसा क्या ऐड करने से 10 आएगा तो 9। तो देखिए आप 441 और 29 का स्क्वायर आप देखेंगे 841, ठीक है? 21 का स्क्वायर होता है 441 तो 29 का स्क्वायर हो जाएगा 841 ये 41 41 सिंपल वहाँ पे 4 है, वहाँ पे 8 है। याद रहेगा कंपैरेटिवली अपन स्टडी करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट अभी, जैसे अगर मुझे 22 22 का 22 में यूनिट डिजिट होता है 2 उसमें 8 मैं ऐड करूँगा तो 10 हो जाएगा। तो देखिए 22 की मैं कंपैरिजन करूँगा 28 के साथ। तो 22 का स्क्वायर क्या है? That is 484 484 तो डेफिनेटली 28 का स्क्वायर आप देखिए तो 784 784 मींस 84 84 सेम सिंपल 4 और 7 ठीक है? होप सो आपको समझ में आ रहा होगा 22 और 28 अभी आप याद करेंगे। नेक्स्ट 23 आप चेक कीजिए, अभी आपको समझ में आ रहा होगा 23 की कंपैरिजन मैं किसके साथ करने वाला हूँ? 27 के साथ because 3 plus seven is equal to ten तो चेक कीजिए 23 का स्क्वायर होता है 529 और 27 का स्क्वायर होता है 729 राइट तो ये अभी आपको याद हो जाएँगे, ठीक है? 23 का स्क्वायर 529 27 का स्क्वायर 729 नेक्स्ट अभी 24 की कंपैरिजन तो आप ऑलरेडी कर कर ही चुके होंगे। ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। 24 की कंपैरिजन आप 26 के साथ करेंगे because unit digit 24 का 4 है तो 6 के साथ ऐड करना पड़ेगा मीन्स 26 तो 24 का स्क्वायर होता है 576 तो 26 का स्क्वायर होता है 676 राइट तो सिमिलर इस तरह से आप याद कीजिए। तो अब देखिए, जब भी मैं 21 का स्क्वायर बोलूं तो ये 441 तो आपके दिमाग में आना चाहिए 29 ये होता है 841 वही आना चाहिए। 22 का अगर स्क्वायर बोलूं तो 22 का स्क्वायर होता है 4 484 तो 28 का स्क्वायर आपको याद आना चाहिए 784 23 का स्क्वायर अगर पूछता है कोई आपको तो डेफिनेटली आप तुरंत सेवन फाइव ट्वेंटी नाइन आंसर देंगे। तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि 27 का भी स्क्वायर सिमिलर है दैट इज़ 729 कितना होता है? 729 24 का स्क्वायर अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आपको मिलेगा 576 और 26 का स्क्वायर 676 और 25 इसको किसके साथ कंपेयर करेंगे? 5 का एडिशन 5 के करने से ही 10 आता है तो 25 का स्क्वायर 625 ये सिंपल। और ये ट्रिक आपको पता ही होगी, कोई भी नंबर, कोई भी नंबर उसका यूनिट डिजिट अगर 5 है तो उसका स्क्वायर निकालना काफी आसान। इसमें भी देखिए जैसे 25, 25 इसका यूनिट डिजिट क्या है? 5, इसका यूनिट डिजिट क्या है? 5। तो सिंपल ये आप 25 लिख लेंगे, जो भी ये नंबर रहेगा उसके आगे वाले नंबर के साथ उसको मल्टीप्लाई कीजिए। इसका ये क्या है? 2, 2 के आगे वाला नंबर 3, 2 3 सा 6, तो आंसर आएगा 625। अगर मैं 35, थर्टी फाइव का अगर स्क्वायर निकालता हूं तो देखिए फाइव है तो ये ट्वेंटी फाइव, थ्री के आगे वाला क्या होता है, थ्री के आगे वाला क्या होता है नंबर फोर, थ्री फोर सा ट्वेल्व। अगर आप चेक करेंगे अपने कोई भी मेथड के साथ तो थर्टी फाइव का स्क्वायर ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव आता है। अगर मैं फोर्टी फाइव का स्क्वायर निकालता हूं तो ये ट्वेंटी फाइव, फाइव होने की वजह से ट्वेंटी फाइव, फोर फाइव सा ट्वेंटी। फिफ्टी फाइव का स्क्वायर अगर निकालता हूं तो क्या होगा, फिर से वही यूनिट डिजिट में तो ट्वेंटी फाइव आएगा और यहाँ पे फाइव सिक्स सा थर्टी, तो three zero two five. Sixty five चा स्क्वायर सेवन सिक्स सिक्स सेवन चा forty two twenty five. Seventy five का अगर मैं स्क्वायर निकालता हूं तो सेवन एट चा सात आठ छप्पन, सिक्स सेवन एट चा fifty six twenty five. Next eighty five का स्क्वायर एट नाइन चा seventy two, seven two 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 five. Ninety five का स्क्वायर अगर, अगर आप कैलकुलेट करते हैं नाइन टेन चा नाइनटी और ट्वेंटी फाइव। तो इस तरह से आप कोई भी नंबर के सॉल्व कर सकते, कोई भी नंबर के नहीं, सिंपल जिस जो नंबर उसका यूनिट डिजिट फाइव हो, अगर नंबर उसका यूनिट डिजिट अगर फाइव है तो उसका स्क्वायर आसानी से आप डायरेक्टली कैलकुलेट कर सकते हैं। मेथड वन, मेथड टू सारे मेथड के साथ आ जाएगा, बट जब भी यूनिट डिजिट अगर फाइव है तो ये आसान रहेगा, सिंपल इस वे से याद करेंगे। अब आप बोलेंगे सर कि और कितनी मेथड्स याद करनी है। देखिए अपन जो जे डबल ई एग्जाम के लिए अपन प्रिपेयर कर रहे हैं उस एग्जाम के लिए ध्यान में रखिए, आज के बाद कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए method one, method two, method three, method four, जितने भी मेथड पता चलती है सारे के सारे मेथड पता करना। मैं मैथमेटिक्स के लिए नहीं, ऑल सब्जेक्ट्स, कोई भी सब्जेक्ट के लिए आप देखेंगे तो यही फॉर्मूला अप्लीकेबल रहेगा। जितने भी मेथड पता चलती है वो सारे के सारे मेथड पता करना और सारी मेथड में से सबसे बेस्ट मेथड वही रहेगी, भला ही वो डिफिकल्ट मेथड रहे चलेगा, बट अगर वो कम टाइम में अगर आंसर दे रही तो वो सबसे बेस्ट मेथड कहलाएगी, ये ध्यान में रखिए। अब आप कितने भी मेथड पढ़िए, सबसे कम टाइम में जो मेथड आंसर दे रही वो अपने लिए सबसे बेस्ट मेथड हो जाएगी, because जिस एग्जाम के लिए अपन प्रिपेयर कर रहे हैं वो एग्जाम वही बोलती है कि आंसर निकालना तो है लेकिन सबसे कम टाइम में जो भी आंसर देगा वो डेफिनेटली टिक कर देगा, आगे जाएगा। तो जो कम टाइम में सॉल्व कर रहा है वो क्वेश्चन डेफिनेटली तीन घंटे में उसके ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व होंगे और ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, इसी का मतलब अपनी रैंक ऊपर जाएगी। रैंक ऊपर जा रही मतलब अपना जो सपना है आईआईटी में जाने का डेफिनेटली वो पूरा होगा। तो इसीलिए सभी लोग अच्छे से ध्यान रखिए, जो मेथड अपने को कम टाइम में आंसर दे रही वही मेथड का अपन आज के बाद यूज करेंगे, ठीक है। तो मेथड तो सीखना ही है और इसके बाद और मेथड पता चलती है वो भी अपन सीखते जाएंगे और याद करते जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से आपको समझ में आ रहा होगा। इसमें पंद्रह ये नंबर छूट गया था, तो सिंपल और इसका वन टू चा टू, तो टू ट्वेंटी फाइव इस तरह से आप आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा। मैं आपको पढ़ा रहा था स्क्वायर, जिसके दो मेथड अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिसके दो मेथड अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। दो मेथड में हर कोई नंबर का अपन कर सकते हैं, मीन्स 999 यहां तक के तो स्क्वायर हर कोई निकाल पाएगा, ठीक है। उतना नंबर फिर भी निकालने की जरूरत होती ही नहीं है, 100 के आसपास सफिशिएंट है। पहली मेथड अपनी वन टू हंड्रेड अप्लीकेबल रहेगी, सेकंड मेथड ये हर किसी के लिए अप्लीकेबल रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट 21 टू 30, ये स्क्वायर दोनों मेथड से तो अपन कैलकुलेट कर पाएंगे, बट फिर भी अगर अपन ये अगर 30 तक के याद कर लेते तो सबसे बेस्ट तो यही हो जाएगा, because 30 तक के अगर याद रहेंगे तो कहीं पे भी फिजिक्स के भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं उसमें भी काम आएगा, ये मैथमेटिक्स में भी काम आएगा कि जब भी अपन कैलकुलेशन कर रहे हैं तो सिंपल इसका स्क्वायर पता रहे तो कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं, डायरेक्टली लिख लेंगे अपन, ठीक है। तो इसलिए 30 तक के आप याद कीजिए, क्लियर। और इसके बाद <coughs> ये छोटी सी मेथड मैंने बताया कि जिसका यूनिट डिजिट अगर 5 होता है तो अपन उसका स्क्वायर कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो स्क्वायर के रिगार्डिंग काफी कुछ पढ़ रहे हैं अपन। How to find square root, how to find cube, how to find cube root, ये भी पढ़ने वाले हैं, ध्यान में रखिए। तो सबसे पहले अपन एक पोर्शन स्ट्रॉन्ग बना लेते हैं, उसके बाद अपन नए इसकी तरफ जाएंगे। हो सकता है कल के कल ही मैं आपको बता दूं how to find square root, how to find square root, ये कल के सेशन में मैं लेता हूं, ठीक है। तो ये स्क्वायर आज आप अच्छे से और प्रैक्टिस कर लीजिए और ये मेथड का भी यूज करिए, ठीक है। नेक्स्ट आज अपन नया टॉपिक पढ़ते हैं, that is mean proportional. जैसे रेशियो एंड प्रोपोर्शनल ये टॉपिक तो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उसकी प्रॉपर्टीज भी जो पढ़ चुके हैं, that is invertendo, alternendo, componendo, dividendo, componendo and dividendo combine property, उसका यूज करके कल का होमवर्क क्वेश्चन था जो कि आप लोगों ने सॉल्व करके बताया। तो ये काफी कुछ अपन पढ़ चुके हैं। इसमें रेशियो एंड प्रोपोर्शन में एक, एक टॉपिक आता है that is mean proportional. अब ये मीन प्रोपोर्शनल मीन्स क्या, तो देखिए कोई भी अगर दो नंबर्स दिया है, कोई भी अगर दो नंबर्स दिया है, उन दोनों नंबर्स का मीन प्रोपोर्शनल क्या होगा, ये कभी-कभी क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन इस तरह से आता है, find the mean proportional of 17.5 and 0.007। मैं जिस तरह से स्पेसिफाई करके क्वेश्चन ले रहा हूं, क्वेश्चन मीन्स ये नंबर ले रहा हूं, इस नंबर की जगह कोई और हो सकता है, हो सकता है वो एक अल्जेब्रिक टर्म दे दे एक्स के टर्म में, या फिर इस तरह से नंबर दे दे। क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है, लेकिन मेथड वही रहेगी। किस तरह से मीन प्रोपोर्शनल कैलकुलेट करना है, तो find the mean proportional of ये दो नंबर्स या फिर दो, दो कोई एक्सप्रेशन इस तरह से दिया रहेगा। तो सबसे पहले ये कैसे कैलकुलेट किया जाता है ये अभी अपन देखेंगे, ठीक है। तो पहला इसमें पहला अभी पढ़ते हैं सॉल्यूशन 1।
Find the mean proportional of 17.5 and 0.007। तो इसको लिखने का तरीका अपन समझ लिए तो वही जो रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ चुके हैं मीन एक्सट्रीम, उसी के तहत अपन ये सॉल्व कर लेंगे। जब भी मीन प्रोपोर्शनल पूछा रहे तो ध्यान में रखना, पहला नंबर, पहला नंबर अपन एज इट इज लिखेंगे 17.5 is to. Mean proportional means आपको यहाँ पे x लेना है और यहाँ पे x, दोनों के बीच का मीन, ठीक है। अब मीन और एक्सट्रीम क्या होता है ये तो अपन ऑलरेडी देख चुके हैं, 0.007। देखिए अब इस तरह से मैंने क्यों लिखा, तो देखिए ये दोनों नंबर्स को क्या बोला जाएगा, एक्सट्रीम, और ये दोनों नंबर्स को मीन। आपको निकालना क्या है, मीन प्रोपोर्शनल, इसलिए यहाँ पे मैंने ये एक्स लिखा है, ठीक है। मीन प्रोपोर्शनल निकालना है और इन इन्हीं को तो अपन मीन बोला जाता है और इन्हीं को, इनके प्रोडक्ट को क्या बोला जाता है, एक्सट्रीम्स। इन दोनों नंबर्स को क्या बोला जाएगा, एक्सट्रीम्स। ऐसे अगर प्रोपोर्शनल में अगर अपन लिखते हैं तो एक प्रॉपर्टी अपन पढ़ चुके हैं, product of extreme is equal to product of mean. तो उस प्रॉपर्टी के तहत क्या होगा, क्या होगा उस प्रॉपर्टी के तहत, that is product of mean, product of mean is equal to product of extreme, ठीक है। अब प्रोडक्ट ऑफ मीन, मीन क्या है, x multiplied by x, x square हो जाएगा। Product of extreme that is 17.5 multiplied by 0.007, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन करते हैं, 7 का मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा खाली, तो सेवन फाइव सा थर्टी फाइव, सेवन सेवन सा forty nine, forty nine plus three fifty two, तो अभी पांच बचेंगे, सेवन वन सा सेवन, सात और पांच बारह, ठीक है। डेसिमल पॉइंट कितने इसके बाद है, 1 2 3 4, तो 4 के बाद अपने को डेसिमल पॉइंट देना है, 1 2 3 4, तो आएगा zero point one two one, one two two five, zero point one two two five. अब देखिए यह है स्क्वायर, एक चीज यहां, यहां से आप सीखेंगे, इक्वालिटी साइन है, उसके राइट हैंड साइड में एक नंबर है, लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर है। देखिए अपन कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पे एक कैलकुलेटर वगैरह तो यूज करने ही नहीं वाले हैं, बराबर है। तो यहाँ पे कैलकुलेशन जो है वो अपने को ही करना है, यहीं पे पेन एंड पेपर के साथ। तो सिंपल यहाँ पे स्क्वायर है ना, तो दिमाग में यही आना चाहिए कि ये नंबर भी कोई ना कोई नंबर का स्क्वायर होना ही चाहिए, कोई ना कोई नंबर का स्क्वायर होना ही चाहिए। अब मैंने मैंने तो ये आपको पढ़ाया नहीं कि how to find square root. Definitely यहाँ पे स्क्वायर है तो यहाँ पे मुझे x की वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो मैं यही करूंगा। आ, क्या करना पड़ेगा स्टेप, मैथमेटिक्स के स्टेप देखते हैं। Taking square root on both side, taking square root Square root on both side, ठीक है, तो ये हो जाएगा x और ये हो जाएगा अंडर रूट 0.1225। ठीक है, अब अंडर रूट कैसे निकालते हैं ये मेथड तो अभी तक के नहीं बताया मैंने, बट सिंपल जि, <coughs> जितना अभी पढ़ा है यहाँ पे दिख रहा है मुझे 25, ये अगर 25 है, ये अगर 25 है तो दिमाग में एक चीज स्ट्राइक होना चाहिए कि इसका जो भी नंबर आएगा वो यूनिट डिजिट 5 होना चाहिए। क्या इसके आगे दिखता है 12, 12 ऐसे कौन से दो सक्सेसिव नंबर का मल्टीप्लिकेशन है, तो 3 4 सा 12, 3 4 सा 12, उसमें पहला नंबर अपन लिखते हैं तो ये आ जाएगा x is equal to कौन से इसका है 25 का 5 और 12 में 3 4 सा 12, पहला नंबर है 3 तो 3। अगर आप चेक करेंगे, अगर आप चेक करेंगे तो ये 35 का स्क्वायर होता है 1225। देखिए जो मेथड मैंने अभी जस्ट डिस्कस किया था आपके साथ, 30 ये 25 और 3 4 सा 12, शायद लास्ट स्लाइड में होगा भी वो, हाँ 35 का स्क्वायर चेक कीजिए 1225, 35 का स्क्वायर 1225 वही है, 35 का स्क्वायर 1225। तो इससे ये समझ में आ रहा है ज्यादा कैलकुलेशन की जरूरत नहीं रहेगी अपने को, मेथड पता है तो सिंपल आंसर आ जाएगा x की वैल्यू 0.35। मीन्स अपन यहाँ से एक ही चीज बोलेंगे, यहाँ से क्या बोलेंगे अपन कि ये जो मीन प्रोपोर्शनल पूछा है किसका 17.5 एंड 0.007, इसका मीन प्रोपोर्शनल आता है 0.35, इसका मीन प्रोपोर्शनल आता है 0.35। ठीक है, मेथड कैस क्या होती है मीन प्रोपोर्शनल फाइंड आउट करने की, होप सो आपको समझ में आ रही होगी। ठीक है, चलिए इसी का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ज्यादा कुछ मीन्स समझाने की जरूरत नहीं है ऐसा मुझे लग रहा है। मीन प्रोपोर्शनल कैसे निकालते हैं ये तो पता चल गया, कौन कौन से दो नंबर्स हैं तो अगर आप चेक करेंगे तो six plus root three and eight minus four root three, six plus यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सिक्स प्लस रूट थ्री और दूसरा नंबर है अपना eight minus four root three. ठीक है, अब ये दो नंबर्स का अपन यहाँ पे मीन प्रोपोर्शनल फाइंड आउट करेंगे, ये दो नंबर्स का अपन मीन प्रोपोर्शनल यहाँ पे अपन फाइंड आउट करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए लिखने का तरीका सेम ही रहेगा, लिखने का तरीका सेम किस तरह से, six plus root three is to x X is to eight minus four root three, ठीक है। अब देखिए ये x x product of mean is equal to product of extreme, हर किसी को पता ही है product of mean is equal to product of extreme. तो एक्सट्रीम ये है इन दोनों का product, that is six plus root three multiplied by eight minus four root three, ठीक है। अब देखिए x square is equal to ये दोनों ब्रैकेट्स का मल्टीप्लीकेशन। अब ब्रैकेट्स का मल्टीप्लीकेशन तो अपन बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और करते भी आता है। चलिए एक बार फिर से सभी लोग मिलके करते हैं। पहला जो नंबर है, पहला नंबर कंसीडर करते हुए, इसको कंसीडर करते हुए दूसरे ब्रैकेट को अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एट सा होता है फोर्टी एट माइनस सिक्स फोर सा twenty four root three plus, फिर अभी ये हो गया पहले नंबर के साथ अपन कंप्लीट ब्रैकेट ये मल्टीप्लाई कर दिए। फिर सेकंड नंबर कंसिडर करेंगे और पूरे ब्रैकेट को अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो root three multiplied by eight ये आ जाएगा eight multiplied by root three. ये मल्टीप्लीकेशन है रैशनल और इरेशनल नंबर का। चलिए समझ में आ रहा होगा आपको, पढ़ चुके अपन। प्लस माइनस माइनस आ जाएगा, root three multiplied by four root three तो ये हो जाएगा four multiplied by root three multiplied by root three, ठीक है। तो स्टेप एक बढ़ा देते हैं अपन, आगे से आपको समझ में आ जाएगा। तो 48 माइनस twenty four root three plus eight root three, sorry हाँ बराबर है, सिक्स एट सा forty eight, eight, six four four, twenty four root three और ये आ जाएगा एट रूट थ्री बराबर है। नेक्स्ट ये आ जाएगा minus four multiplied by three, तो फोर थ्री सा हो जाएगा ट्वेल्व, फोर थ्री सा ट्वेल्व, ठीक है। अब अगर आप चेक करेंगे तो देखिए आप 48, 48 माइनस 12 अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो ये 48 माइनस 12 मीन्स 30, 36, 24 root three plus eight root three, 24 root three plus eight root three क्या आएगा, एक सॉरी यहाँ पे ये कैंसल क्यों नहीं हो रहा है ये समझ में आ रहा है। मिस यहाँ पे मैंने जो एग्जाम्पल लिया है वो एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल के अकॉर्डिंगली ये ठीक है, बट जो पढ़ना है अपने को वो मकसद अपना ये पर्पज ये सॉल्व नहीं हो पाएगा। मैं इसमें क्वेश्चन ही चेंज कर देता हूँ, six plus three root three आना चाहिए, शायद इसमें वही लिखा है क्या, हाँ six plus three root three अपना क्वेश्चन है, मैंने यहाँ पे लिखते टाइम गलत लिखा है। चलिए इसको अपन दोबारा पढ़ते हैं, कोई इशू नहीं, इसको अपन दोबारा पढ़ेंगे। ये थ्री रूट थ्री ले लेते हैं, three root three, ठीक है। चलिए शुरुआत मीन्स कंसेप्ट तो वही रहेगा, कंसेप्ट वही रहेगा, चाहे ये प्रॉब्लम चेंज हो या फिर ना। अब यहाँ पे आंसर अपना कुछ अलग वे से आ रहा था, इसलिए मैं क्वेश्चन चेंज कर रहा हूँ, बट कंसेप्ट तो वही रहेगा, कंसेप्ट में कोई चेंजेस नहीं। चलिए मीन प्रोपोर्शनल निकालना है तो लिखने का तरीका वही, six plus three root three is to x, x is to यहाँ पे eight minus four root three, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे product of extreme is equal to product of mean, तो प्रोडक्ट ऑफ मीन हो जाएगा एक्स स्क्वायर और एक्सट्रीम का product six plus three root three eight minus four root three, ठीक है। तो सिक्स एट चा फोर्टी एट माइनस सिक्स फोर चा twenty four root three, eight three चा twenty four root three, three minus four three चा ट्वेल्व, फोर थ्री चा ट्वेल्व और थ्री ट्वेल्व थ्री चा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब आपको ये लग रहा होगा सर आपने अभी डायरेक्ट क्यों लिखा, इससे पहले मैं स्टेप बाय स्टेप लिख रहा था, उसमें आपको समझ में आ रहा होगा। Three multiplied by four twelve, twelve और root three multiplied by root three three हो जाएगा, तो twelve multiplied by three thirty six, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये कैंसिल होना चाहिए, ये कैंसिल होना चाहिए, that is minus twenty four root three plus twenty four root three, ये कैंसिल होना चाहिए, इसलिए अपन ने क्वेश्चन को चेंज किया। चलिए तो फोर्टी एट माइनस थर्टी सिक्स, ये यहाँ पे आंसर आएगा ट्वेल्व, आंसर क्या आएगा ट्वेल्व। तो ट्वेल्व को मैं लिख सकता हूँ, नहीं ट्वेल्व को मैं, मुझे लिखना पड़ेगा, ट्वेल्व को मुझे लिखना पड़ेगा किस तरह से, x square is equal to twelve आ रहा है, तो मुझे x की वैल्यू चाहिए, x की वैल्यू फाइंड आउट करना है, मींस अंडर रूट ऑफ ट्वेल्व, और अंडर रूट ऑफ ट्वेल्व होता है फोर थ्री सा ट्वेल्व, अंडर रूट ऑफ फोर हो जाएगा टू और ये हो जाएगा थ्री, तो x की वैल्यू मुझे मिल जाएगी टू अंडर रूट थ्री। तो ये हो जाएगा इसका मीन प्रोपोर्शनल, कौन से दो नंबर का, six plus three root three and eight minus four root three. So hope so आपको समझ में आ रहा होगा how to find mean proportional, ठीक है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, if x plus five is the mean proportional between, ये दो नंबर दिए है। अब देखिए यहाँ पे मीन प्रोपोर्शनल, अभी तक के कोई दो नंबर दिए जाते थे उसका मीन प्रोपोर्शनल अपन कंसिडर करते थे x और वो प्रोपोर्शनल में लिखते थे। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको समझ में आ रहा होगा x प्लस फाइव ये तो मीन प्रोपोर्शनल ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो लिखने का तरीका वही रहेगा, ये पहला नंबर अपन कंसिडर करेंगे, ये पहला नंबर कंसिडर करेंगे x plus two, mean proportional कौन सा है x प्लस फाइव, ठीक है। नेक्स्ट तो x प्लस फाइव फिर से आएगा और अभी आएगा x प्लस नाइन, ठीक है। Product of mean is equal to product of extreme, चाहे आप ये मीन प्रोपोर्शनल निकालो या फिर और कोई रेशियो एंड प्रोपोर्शनल में, ये तो पॉसिबल ही है। That is x plus five is equal to x plus two X plus nine, x plus five का होल स्क्वायर। चलिए a plus b whole square, identity वाला टॉपिक याद कीजिए। A plus b whole square क्या होता है? A square plus b square, five square twenty five, two times of a b, two times five two सा टेन एक्स, ठीक है, डायरेक्टली लिख लिया मैंने। नेक्स्ट, ये दोनों ब्रैकेट्स का मल्टीप्लिकेशन, अब देखिए दोनों ब्रैकेट्स का मल्टीप्लिकेशन किस वे से करेंगे, simple, x multiplied by x, x square, ठीक है। नेक्स्ट, ये दोनों नाइन प्लस टू, इन दो जो नंबर है दोनों नंबर्स के एडिशन, नाइन प्लस टू कितना होगा इलेवन, तो डायरेक्टली इलेवन एक्स प्लस नाइन टू सा एटीन, सिंपल हो गया। एक बाय एक, एक नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, बाद में दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। ये जब भी ये x वाली टर्म रहेगी आप इसी वजह से कीजिए, टाइम बचेगा। कैसा, एक्स स्क्वायर, ये दोनों का एडिशन करो, उसके साथ x लगा दो, दोनों का एडिशन नाइन प्लस टू इलेवन, eleven x हो जाएगा और नाइन टू सा एटीन, सिंपल। यहाँ पे क्लियर कट दिखाई दे रहा है, x square x square cancel हो जाएगा, x square x square cancel. Next बचेगा क्या, ये टेन एक्स है, ये उस साइड जाएगा तो क्योंकि ये इलेवन है वो बड़ा है तो मैं लिखूँगा eleven x minus ten x is equal to ये एटीन इस साइड आएगा तो ट्वेंटी फाइव माइनस एटीन, ठीक है। तो ये x is equal to twenty five minus eighteen में सेवन, तो आंसर अपने को सेवन मिल रहा है। तो ये जो क्वेश्चन है ठीक इस तरह से अपन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, if x five x plus five is the mean proportional between x plus two and x plus nine, find the value of x. तो अपन x की वैल्यू अभी फाइंड आउट कर चुके हैं गिवन एग्जाम्पल का जो गिवन डाटा है उसको यूज करते हुए। ये क्या था, मीन प्रोपोर्शनल दिया हुआ था, वही कंडीशन में अपन ने लिख लिया मीन, मीन प्रोपोर्शनल वाली कंडीशन और उसी के सहारे अपन ने सॉल्व किया है, ठीक है। होप सो आप लोगों को मीन प्रोपोर्शनल ये टॉपिक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए इसी का एक और टॉपिक आता है थर्ड प्रोपोर्शनल, इसका एक और टॉपिक होता है थर्ड प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो अभी थर्ड प्रोपोर्शनल, थर्ड प्रोपोर्शनल में भी वही दो नंबर्स दिए रहेंगे, उसका थर्ड प्रोपोर्शनल क्या है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। सिंपल, लिखने का तरीका चेंज हो जाता है, लिखने का तरीका चेंज होता है, बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है। जैसे यहाँ पे दो क्वेश्चंस दिख रहे हैं तो दोनों क्वेश्चंस अपन सॉल्व करेंगे और डेफिनेटली मैं गारंटी देता हूँ कि दोनों क्वेश्चंस सॉल्व करने के बाद आपको ये जो how to find third proportional ये जो है ये आपको समझ में आ जाएगा। चलिए तो पहला वाला क्वेश्चन सॉल्यूशन, सॉल्यूशन वन। चलिए जब भी थर्ड प्रोपोर्शनल रहे तो लिखने का तरीका चेंज होगा, बाकी कुछ भी नहीं। ये नंबर्स कौन सा है, टू, टू बाय थ्री, ठीक है, two, two by three, sorry, टू टू बाई थ्री, ये जो दूसरा नंबर है वो अपन लिखेंगे, दूसरा नंबर जो रहेगा उसी को रिपीट करेंगे, और जो मान के चलते कि थर्ड प्रोपोर्शनल इनका एक्स है, मान के चलते कि ये जो दो नंबर्स दिया हुआ है ये दोनों नंबर्स का थर्ड प्रोपोर्शनल एक्स है, तो लिखेंगे किस तरह से, two two by three and जो सेकंड नंबर रहेगा ये ध्यान में रखिए, इसमें जो सेकंड नंबर रहेगा उसी का रिपीटेशन आएगा, उसी का रिपीटेशन। आप बोलेंगे सर ये क्वेश्चन अगर four and two two by three अगर दिया रहे तो, तो डेफिनेटली सेकंड कौन सा है, टू टू बाई थ्री, तो टू टू बाई थ्री को अपन रिपीट करेंगे। समझ में आ रहा है? लिखने का पैटर्न आपको ध्यान में रखना है, बाकी कुछ भी नहीं। सॉल्व करते तो अभी आपको भी अभी ये सॉल्व करते आ रहा है, राइट। सिंपल, जब भी थर्ड प्रोपोर्शनल पूछा जाए, जब भी आपको थर्ड प्रोपोर्शनल पूछा जाए तो आप लिखेंगे किस तरह से, जो भी सेकंड नंबर दिया रहेगा या फिर सेकंड जो कुछ भी एक्सप्रेशन दिया रहे, नंबर दिया रहे या फिर पॉलिनोमियल दिए रहे, ठीक है, जो कुछ भी दिया रहे वो आप लिखेंगे, उसका रिपीटेशन लाएंगे। समझ में आ रहा है? लिखने का तरीका ये होना चाहिए कि जो सेकंड रहेगा उसी का रिपीटेशन। फिर बाद में रेशियो एंड प्रोपोर्शन इस फॉर्मेट में अपन ने ला लिया, प्रोपोर्शन इस फॉर्मेट में अपन ने ला लिया, तो अब देखिए product of mean is equal to product of extreme, ये कोई नया नहीं है अभी अपने लिए। प्रोडक्ट ऑफ मीन क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो मैं एक्सट्रीम ले लेता हूँ, two two by three multiplied by x is equal to four multiplied by four, that is product of mean. तो सबसे पहले ये इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू थ्री सा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, एट बाई थ्री हो जाएगा, is equal to four multiplied by four. चलिए फोर वन सा फोर, फोर टू सा एट, यहीं पे नेक्स्ट तो ये आ जाएगा two by three multiplied by x is equal to four, two one सा टू, टू टू सा फोर, तो x is equal to, x is equal to ये जो थ्री उस साइड जाएगा, ये जो थ्री उस साइड जाएगा तो ये टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो x is equal to six मेरा आंसर आ रहा है। आप भी कैलकुलेट करके देखिए क्या आपका भी आंसर सिक्स आ रहा है क्या, बिना दिक्कत सॉल्व करेंगे तो। चलिए चेक कीजिए आप लोग। अब ये सॉल्व करना ये कोई बड़ी बात नहीं है, हर किसी को ये सॉल्व करते आ रहा है। कंसेप्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कंसेप्ट मीन्स जब भी आपको ये वर्ड दिखे थर्ड प्रोपोर्शनल, जब भी आपको ये वर्ड दिखे थर्ड प्रोपोर्शनल, तो थर्ड प्रोपोर्शनल का फॉर्मेट क्या होता है ये लिखने का ये पता होना जरूरी है। ये अगर आपको अभी पता चल गया तो ये सॉल्व करना कोई बड़ी बात नहीं, सॉल्व अपन कर ही लेंगे। अगर नहीं करते आ रहा है तो डेफिनेटली देख देख कर आप सॉल्व कीजिए। जो भी मेथड्स, जो भी कैलकुलेशंस हो रहे हैं वो समझिए आप, नहीं समझ में आ रहा है मैसेज कीजिए, मैं फिर से समझा के दूंगा, राइट।
बट सॉल्व करना I hope सभी को आ रहा है। सिंपल कंसेप्ट पढ़ने की जरूरत है। और कंसेप्ट क्या, ये दो नंबर्स, ये दो नंबर्स, इनका थर्ड प्रोपोर्शनल बोला है तो फॉर्मेट लिखने का यही रहेगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो सेकंड नंबर रहेगा उसी का अपन रिपीटेशन लाएंगे। ओके, चलो, तो पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए सेकंड सॉल्व करते हैं। सेकंड क्या बोल रहा है कि a and b, a sorry a minus b and a square minus b square, इसका थर्ड प्रोपोर्शनल फिर से कैलकुलेट करना है। तो सेकंड क्या है, उसका रिपीटेशन। लिखने का फॉर्मेट सबसे पहले a minus b is to a square minus b square is to क्या आएगा, a square minus b square is to x, because यहां पे अपन मान के चल रहे x is the third proportional between a and b and a square minus b square. आपको एक सेंटेंस वहां पे लिखना पड़ेगा, let x be the third proportional between a minus b and a square minus b square, और उसके बाद आप ये आप अरेंजमेंट करेंगे। ठीक है, अब ये अगर अरेंजमेंट आ गई तो सॉल्व करना फिर से कोई बड़ी बात नहीं। Product of mean is equal to product of extreme, तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम हो जाएगा x multiplied by a minus b is equal to product of mean a square minus b square, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, डबल टाइम मल्टीप्लीकेशन। हाँ, तो x multiplied by a minus b, multiplication करने से अच्छा वही लिखा रहता तो अच्छा रहता। ठीक है, हाँ देखिए a square minus b square, फिर से आइडेंटिटी, आइडेंटिटी वाला टॉपिक, वो जो सेशन है I think part number third अपना, वो आप अच्छे से देखिए, उसमें आपको ये आइडेंटिटी दिखेगी a square minus b square, इसका एक्सपांशन क्या होता है, a plus b a minus b और a square minus b square. ठीक है, और यहाँ पे है x के साथ मल्टीप्लिकेशन में है a minus B, तो a minus b a minus b cancel हो जाएगा because multiplication में इसलिए, तो x की वैल्यू मिल जाएगी आपको a plus B और यहाँ पे आएगा a square minus b square. ठीक है, तो इस तरह से अपन ने ये x की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट कर चुके हैं। अभी आप बोलेंगे सर वैल्यू नहीं आ रही, तो ये क्वेश्चन ही तो अपना a और b के फॉर्म में है, तो आंसर भी तो a और b के फॉर्म में ही आने वाला है, राइट। तो जब भी थर्ड प्रोपोर्शनल आपको ये वर्ड दिखे, आपका लिखने का पैटर्न आपको सिंपली समझ में आना चाहिए, बाद में तो आप सॉल्व कर ही लेंगे, that is product of mean is equal to product of extreme. चलिए, होप सो आपको ये टॉपिक भी समझ में आ रहा होगा। इसके ऊपर आप होमवर्क, होमवर्क शीट में मैंने आज क्वेश्चन दिया है, तो इसके ऊपर आप ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। ठीक है, थर्ड प्रोपोर्शनल, मीन प्रोपोर्शनल, और इसके बाद अपना ये लास्ट टॉपिक आज के लिए आप पढ़ेंगे, अपन पढ़ेंगे that is fourth proportional. अभी फोर्थ प्रोपोर्शनल ये फिर से नया टॉपिक, लिखने का पैटर्न अलग रहेगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। फोर्थ प्रोपोर्शनल सिंपल, तो इसमें तीन नंबर्स तो ऑलरेडी दिए हुए रहेंगे, तीन नंबर्स ऑलरेडी दिए हुए रहेंगे, उसमें फोर्थ प्रोपोर्शनल, उसका फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या है ये पता करना रहेगा। देखिए 1.5, 4.5, 3.5, 1.5, 4.5 एंड 3.5, इन तीनों नंबर्स का फोर्थ प्रोपोर्शनल कैलकुलेट करना है आपको। सबसे पहला स्टेटमेंट तो यही रहेगा, let x be the fourth proportional, fourth proportional of कौन कौन से नंबर दिया है, 1.5, 4.5, 3.5, ठीक है, ये इन नंबर्स का फोर्थ प्रोपोर्शनल है। अब ये फोर्थ प्रोपोर्शनल है तो लिखने का पैटर्न ही तो पता चलना चाहिए। तो सिंपल फोर्थ प्रोपोर्शनल के लिए कुछ याद करने की जरूरत नहीं, जिस फॉर्मेट में जिस सीक्वेंस में दिया है वैसे ही अपन लिखेंगे। सॉरी गलती हो गई, मैं लिखने का तरीका सेम था, हाँ, वो करेक्ट था, डॉट देते टाइम गलती हो गई। 4.5 is to, हाँ, सॉरी, 1.5 is to 4.5 proportion में आएगा 3.5 है और इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल x। जो सीक्वेंस में नंबर दिए है वही सीक्वेंस में लिखेंगे, बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है। तो वो सीक्वेंस में लिखा, फोर्थ नंबर उसका फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या आएगा x। अब फिर से वही product of mean is equal to product of extreme. Extreme क्या है, मीन क्या है, यह हर कोई अभी जानता है, right. That is these are the extremes, these are the means. तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम क्या होता, 1.5 multiplied by x is equal to product of mean, that is 4.5 multiplied by 3.5। तो ये x is equal to 1.5 multiplication में है, तो राइट हैंड साइड में जाने के बाद वो डिवीजन हो जाएगा, डिवाइड में डिनोमिनेटर में चला जाएगा, that is 1.5। Division अगर देखा जाए तो 1.53 चा 1.53 चा 4.5 होता है, तो x is equal to 3 multiplied by 3.5, तो 35 3 चा 35 2 चा 70, 70 उसमें 35 ऐड करेंगे तो 105, डेसिमल है तो 10.5। तो होप सो आपको ये कैलकुलेशन भी समझ में आ रहा होगा और फोर्थ प्रोपोर्शनल किस वे से कैलकुलेट किया जाता है ये भी आपको समझ में आ रहा होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट एक और है अपने पास क्वेश्चन, सॉल्यूशन टू। चलिए इसका भी अपन स्टेटमेंट वैसे लिखेंगे, let x be the fourth proportional of 39 6a square and 2ab square. ठीक है, तो लिखेंगे किस तरह से, 39 is to 6a square Two A B square is to x. ये अगर लिखकर हो गया तो अपना काम वही है फिर। Product of extreme is equal to product of mean. Product of extreme क्या आएगा? 39 multiplied by x is equal to six a square multiplied by two a b square, right. तो x is equal to six a square multiplied by two a b square upon thirty nine, ठीक है। तो थर्टी नाइन थ्री का डिवीजन होने वाला है यहाँ पे, सिंपल थ्री टू चा सिक्स, थर्टीन थ्री चा थर्टी नाइन होता है, ठीक है। तो x is equal to two a square four, two two चा फोर, ए स्क्वायर मतलब ए क्यूब बी स्क्वायर, मैं कुछ गलती कर रहा हूँ क्या? नहीं, सही लिखा है, अपॉन थर्टीन, ये अपना आंसर आ जाएगा, ये अपना आंसर आ जाएगा, ओके। तो ये हो जाएगा उसका फोर्थ प्रोपोर्शनल, ये उसका क्या हो जाएगा? Fourth proportional, three a three a, तो thirty nine, thirty nine six a square is to two a b square is to x. Simple, जो दिया है क्वेश्चन जो दिया रहेगा उसके अकॉर्डिंगली जो फोर्थ रहेगा उसको अपन फोर्थ प्रोपोर्शनल मानेंगे और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली ये अपना आंसर हो जाएगा। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए आज अपन पढ़ चुके हैं ये जो मीन प्रोपोर्शनल, सॉरी इसमें है वो टॉपिक और छोटा, हाँ अभी देखिए मीन प्रोपोर्शनल कैसे कैलकुलेट करते हैं ये अभी आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट अपन पढ़े थे थर्ड प्रोपोर्शनल, थर्ड प्रोपोर्शनल के क्वेश्चन किस तरह से होते हैं ये भी देखा है अपन ने, और उसके बाद फोर्थ प्रोपोर्शनल। होप सो आपको ये प्रोपोर्शनल वाला टॉपिक, जैसा अपन ने रेशियो एंड प्रोपोर्शनल ये पढ़ चुके थे, उसके प्रॉपर्टीज भी पढ़ चुके थे, उसी का एक्सटेंशन ये वाला part, that is mean proportional, third proportional and fourth proportional, आपको समझ में आ रहा होगा। अभी मैं बार-बार ये जैसे ये लेट, ये स्टेटमेंट लिखने के बोल, लिखने के लिए बोलता हूँ और ये कंप्लीट अच्छी तरह से लिखने के लिए बोलता हूँ। आपके दिमाग में ये आ रहा होगा सर अपन तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं जहां पे ऑब्जेक्टिव टाइप की ये एग्जामिनेशन है, इसमें ये कौन सी स्टेप से मतलब ये किस तरह से फाइंड आउट किया है ये तो कोई जरूरत ही नहीं दिखाने की, या फिर ये कोई लिखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि एग्जाम में तो अपने को लिखने, लिखना ही नहीं है। सिंपल, ये अभी अपन अपने नोट्स बना रहे हैं, ये अभी अपन समझ रहे हैं, लर्निंग चल रही है अपनी। अभी अपनी स्टेज कौन सी है, लर्निंग वाली स्टेज है, और जब भी लर्निंग वाली स्टेज होती है वो अच्छे से अपन धीरे-धीरे आगे बढ़ाएंगे। लिखना है तो लिखकर ही रखेंगे ताकि 10 दिन बाद, 2 महीने बाद जब भी अपन वो कॉपी ओपन करें तो वो समझना चाहिए, वो याद आना चाहिए, क्योंकि सिलेबस तो इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि कौन सा कब पढ़ा था, क्या हुआ था, ये याद नहीं आएगा, बार-बार रिवाइज करना पड़ेगा।
तो अगर मान के चलिए ये टॉपिक अपन दो महीने बाद या फिर तीन महीने बाद अगर अपन उठाते हैं तो वहाँ पे एक्स कहाँ से आया यही तो नहीं समझेगा। तो सिंपल अपने को समझने के लिए अपने कॉपी में लिखना ज़रूरी है। एग्ज़ाम में बिल्कुल भी नहीं लगेंगे, ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं, और वहाँ पे लिखने, लिखकर अपन टाइम पास भी नहीं करेंगे, टाइम वेस्ट वेस्ट कहलाऊँगा मैं, उसको टाइम वेस्ट बोलूँगा, तो ये लिखूँगा ही नहीं। सिंपल अपने कॉपी में लिखने के लिए अभी अपन नोट्स बना रहे हैं तो ये लिखना काफी जरूरी है। तो आप अच्छी तरह से लिखिए और नोट्स अच्छी तरह से आप बनाकर रखिए, ताकि कुछ दिनों बाद आप अगर ये टॉपिक्स पढ़ना चाहते हैं, रिवाइज करना चाहते हैं, तो आपको वो समझ में आ जाए वन स्ट्रोक में। ठीक है, चलिए, होप सो आज का टॉपिक आपको हर किसी को समझ में आ रहा होगा। अगर इसमें कुछ डाउट लग रहा है तो डेफिनेटली आप मैसेज कीजिए, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी अपन कल कंटिन्यू करेंगे। Okay, thank you class.